सभी साथियों का जल्दे से क्लास में जूर जाएं और ऐपने सभी साथियों में क्लास को शेयर कर दें बहुत ही शांदार क्लास होने वाला है और बहुत शांदार तरीके से हम लोग आज किस class की शुरुबात करेंगे ठीक है तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हम लोग साम पांच बजे जी के जीस की आपके class होती है UPBR exam के लिए तो हम लोग जो previous year के question है उनको discuss कर रहे हैं इसके पहले वाली class को अगर आपने नहीं देखा है तो उसका link आपको वीडियो के discussion box में मिल जाएगा वहाँ से जाके आप लोग previous class को देख सकते हैं ठीक है तो चलिए आज की इस class की शुरुआत करते हैं सांदार परसनों के साथ आज की इस class की शुरुआत करते हैं हम लोग तो आज हम लोग जो है समानी ग्यान यानि जीके की class है और पिछले कई वर्षों से बी एड एक्जाम में जितने भी परसनों पूछे गए हैं उन सभी परसनों को discuss करने वाले हैं तो जो भी साथ ही चैनल पे नए आते हैं चैनल को subscribe करेंगे और अपने सभी साथियों में class को share करेंगे class को share करते रहिएगा आप लोग ठीक है तो सभी साथ ही चैनल को subscribe कर लेंगे जो भी साथ ही नए आते हैं चैनल पे और class पसंद आती है तो class को like कर दीजे सभी साथियों में share कर दीजे और comment box में comment करके जरूर बताइएगा कि class आपको कैसा लगा ठीक है आपके like comment और share से हमें motivation मिलती है और भी वीडियो बनाने की ठीक है अगर class की PDF अगर आप चाते हैं तो इसका link आपको वीडियो के discussion box में दिया गया है यानि हमारे टेलीग्राम चैनल का link आपको वीडियो के discussion box में दिया गया है वहाँ से जाकर कि आप टेलीग्राम चैनल को join कर सकते हैं सार पीडियो फाइल आपको इसी टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी ठीक है तो चलिए हम लोग बात करते हैं आज के पहले person की तो person number 1 कह रहा है कि संप्रदाइक निर्वाचन वर्ग भारत में पहली बार किस वर्ष में आरम्भ किया गया था तो इस person का सही जवाब हो जाएगा option number 2 की है इंसांग किसके सासनकाल के दोरान भारत आया था option A है चंद्रगुद पर्थम आपशन B है चंद्रगुद दुद्तिय आपशन C है हर्षवर्धन आपशन D रूद्रामन तो क्या होगा इसका सही जवाब होगा option number 3 हर्षवर्धन चीनी यात्री हैंसांग ये चीन का यात्री था और ये हर्षवर्धन के सासनकाल में भारत के अंदर आया था बात करें पर्षवर्धन नमबर 3 की वापस वेदो की और लोटो ये नारा किस नहीं दिया आपशन E है स्वामी वेवेकानन आपशन B है स्वामी दयानन सरस्वती आपशन C है अर्विंद घोष द्वारा ये आपशन D राजा राम मोहन राय द्वारा तो इस पर्षवर्धन का सही जवाब हो जाएगा आपशन नमबर B स्वामी दयानन सरस्वती इन्होंने वापस वेदो की और लोटो ये नारा दिया था ठीक है क्लास को लाइक सेर जरूर कीजे और सभी साथी अपने सभी साथियों में क्लास को सेर करते रहेंगे ठीक है और वस्तूओं और स्यमाओं के कुल मुल्य को क्या कहते हैं आपशन ने कहता है कि प्रायोज आय कहते हैं या आपशन B राश्टी आय या आपशन C प्रतिविक्ति आय आपशन D नीवल राश्टी आय तो इस परसन का सही जवाब हो जाएगा आपशन नमबर D नीवल राश्टी किसी निश्य समय आउधी में किसी देश में उत्पादित वस्तुओं और स्यवाओं के कुल मुल्य को निवल राश्टिय आई कहा जाता है। किसी अर्थ बेहुसता में सरकारी खर्च पर नियंतरान एक ऐसा कारी है जो केंद्रिय बैंकों के कारियों में सामिल नहीं है। किसी अर्थ बेहुसता में सरकारी मुद्रिक निती पर नियंतरान ये भी केंद्रिय बैंक कारी है। केंद्रिय बैंक कारी नहीं है। बैंकर के बैंक के रूप में कारी ये भी केंद्रिय बैंक कारी है। चलिए बात करते हैं वर्ष नमबर 6 के। उस तकनीकी को क्या कहते हैं जो एक कितरिम दुनिया की श्रीजन की शमता प्रदान करती है। और उसमें लोग प्रसपर अंतह किरिया भी करने लगते हैं। आफशन ये कहता है कि दूरस्त वास्तविक्ता, आफशन B आभासी वास्तविक्ता, आफशन C वैकल्पिक वास्तविक्ता, आफशन D थ्रीडी वास्तविक्ता, तो इस परसन का सही जवाब हो जाएगा। आप्षन नमबर B आभासी वास्त विक्ता आभासी वास्त विक्ता जो है एक प्रकार की ऐसी तकनीक है जो कैतरीन दुनिया की श्रीजन की शमता परदान करती है और इसमें जो है लोग परसपर अंते किरिया भी करते हैं तो आप्षन B is right answer बात करें पर्षन नमबर 7 की भुरी क्रांती किशे कहते हैं आप्षन यह है चारा उद्योग का विकास आप्षन B समंद्री उत्पादों का विकास आप्षन C दुग्द अयो दुग्द उत्पादों का विकास आप्षन D भारत में खादे प्रहसंक्रान अयो शीतल पेयों के उद्योगों का विकास तो इस परस की शुरुवात की गई थी इस क्रांती के अंत्रगत उर्वक उत्पादन और गयर प्रामप्रागत इधन के उत्पादन के छेत्र में प्रगती को भुरी क्रांती के रूप में जाना जाता है ठीक है तो भुरी क्रांती किसे कहते हैं भुरी क्रांती जो है भारत में खादिप् भारती किर्शी का किशी महात्पूर अस्तर तक यांतरी करन किस कारण से संभव नहीं है आप्शन A है छोटे जोत छेतर आप्शन B टेक्टरों की भूमी आप्शन C लोगों की उदासिंता आप्शन D किशानू की गरीबी तो इसका सही जवाब हो जाएगा आप्शन नमबर A छोटे जोत छेतर के कारण हमारे देश में क्या है कि कई किशान ऐसे हैं जिनके पास में खेत जो है उनका जो छेतर है बहुत छोटा है यानि वो बहुत कम खेतों के जोतार है अगर अधिक सेंख्या में खेतों के जोतार होंगे तो हमारे भारती जो किर्शी है उसका महत्पूर्ण अस्तर होगा लेकिन छोटे जोत छेतर के कारण हमारी भारती किर्शी का जो अस्तर है वो यांतरी करण है है ना आप कह सकते हैं कि हमारे छोटे जोत छेतर के कारण इनका जो यांतरी करान है वो शंभाव नहीं है ठीक है तो आपसन A is right answer होगा चलिए बात करते हैं पर्ष नमबर 9 की हेलियम से भारा गुबारा वायू में उन्ने लगता है क्योंकि आपसन ने कहता है कि वायू से गुबारे को उपर उठाने का बल मिलता है आपसन B कहता है कि गुबारा जो होता है वो भारहीन हो जाता है आपसन C है हेलियम का घनत वायू से कम होता है या आपसन D हेलियम गुबारे के नीचे से वायू को हटा देता है तो इसका सही जवाब हो जाएगा option number C helium से भरा गुबारा Y में उन्ने लगता है क्योंकि helium का जो गहनत होता है वो Y से कम होता है ठीक है? अब जोब helium का गहनत Y से कम होगा तो वो तो उड़ेगा ही, ना? तो option number C is right answer बात करते हैं person number 10 की option number C option number C option B, रात की समय आपशन C दोनों समय आपशन D, मौशमी तो सही जवाब हो जाएगा option number A, दिन के समय option number C option number 11 की कोई वेक्ती सुक्ष्म दर्शी और दूर दर्शी यंत्रों में अंतर क्या देख कर जान सकता है? माली जी किसी वेक्ती को सुक्ष्म दर्शी और दूर दर्शी यंत्रों में अंतर पता करना है तो वो कैसे पता कर सकता है? तो option A है लंबाई को देखकर option B, रंग को देखकर या option C, लेंस का आकार देखकर या option D, लेंस की लंबाई और आकार देखकर तो इसका सही जवाब हो जाएगा option D, लेंस की लंबाई और आकार को देखकर कोई भी वेक्ती सुक्ष्म दर्शी और दूर दर्शी यंत्रों में फरक यानि अंतर का पता कर सकता है चलिए बात करते हैं पर्श नंबादा की सही जवाब हो जाएगा option नंबर B, आंदर परदेश तो साथियों ये सभी पर्शन जो है आपके ये बीयड, UP बीयड एक्जाम 2012 में पूछे गए पर्शन है और ये सभी पर्शन बहुत ही मैध्पूर्ण पर्शन है तो अहम लोग जो है वो previous year के जो कोईशन है उनको डिस्कस कर रहे है इससे आपको पता लग जाएगा कि आपके बीयड एक्जाम में कोईशन का जो अस्तर होता है यानि किस टाइप के कोईशन आपके बीयड एक्जाम में पूछे जा सकते हैं ठीक है? तो काफी महत्पूर्ण क्लास है तो क्लास को लाइक सेर जरूर कीजे और ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में जुनने का प्रयास कीजे चलिए बात करते हैं पर्शन नमबर 13 की एक्ज किर्णो की खोज किसने की? आप्शन ए है फेराडे आप्शन B है तो इसका सही जवाब हो जाएगा आप्शन नमबर B रोइंट जेन रोइंट जेन ने एक्ज किर्णो की खोज की थी चलिए बात करें पर्शन नमबर 14 की निमे से कौन सा भारत के पूर्वी तटका एक मुख्य बंदरगार पतन है आप्शन ए है तो इस पर्शन का सही जवाब होगा आप्शन नमबर D पॉर्वी तटका एक मुख्य बंदरगाय है बात करें पर्शन नमबर 15 की सहद की मख्य का विश्य कैसा होता है आप्शन A है अमलिये आप्शन B चारिये आप्शन C नमकीन आप्शन D प्रोटीन तो क्या होगा इसका सही जवाब आप्शन नमबर A is right answer सहद की मख्य का जो विश्य होता है वो अमलिये प्रकती का होता है ठीक है अमलिये और चारिये प्रकती के बारे में आप जानते होंगे इसके बारे में पता करने के लिए एक स्केल होती है जिसका नाम होता है पी एच स्केल अगर पी एच स्केल पर साथ से नीचे है तो वो आपका अमलिये होगा और साथ से उपर है तो वो आपका चारिये होगा और साथ है तो वो आपका उदाशिन होगा ठीक है इस प्रकार से हम लोग अमलिये और छडिये परकती के बारे में पी एच इसकेल से पता करते हैं चलिए बात करते हैं पर्स नमबर 16 की संचार नेटवर्क जिसका परियोग बड़ी संस्ताओं द्वारा प्रार देशिक राश्टिय और वैस्विक शेत्र में किया जाता है कहलाता है आफशनी है L.A.N. यानि Local Area Network W.A.N. C.M.A.N. आफशन D. V.A.N. तो इसका सही जवाब होगा आफशन नमबर B W.A.N. वाइड एरिया नेटवर्क चार नेटवर्क जिसका परियोग बड़ी संस्ताओं द्वारा पारदेशिक राष्टिया और वेस्विक शेत्र में किया जाता है वो कहलाता है वाइड एरिया नेटवर्क वाइड एरिया नेटवर्क कहलाता है जिसके माध्यम से संस्ताओं बड़ी बड़ी जो संस्ताओं होती है जो पारदेशिक राष्टिया और वेस्विक छेत्र में कारी करती है वो सभी संचार नेटवर्क का परियोग करती है जोगा है चलिए बात करते हैं पर्ष नमबर 17 की खाना फकाने का तेल वनस्पती घी में किस प्रकरिया द्वारा बदलता यानि बदला जाता है आफशन ने कहता है क्रिष्टलन द्वारा आफशन भी है संगनन द्वारा आफशन सी हाइडरोजनी करन द्वारा आफशन डी आक्षी करन द्वारा तो इस पर्षन का सही जवाब हो जाएगा आफशन नमबर सी हाइडरोजनी करन द्वारा खाना पकाने का जो तेल है वनस्पति घी में हाइड्रोजनी करन के द्वारा बदला जाता है बात करें पर्श नमबर 18 की पर्श नमबर 18 कहरा है कि काफी संख्या में कम समय में एक ही जैसे पौधे किस प्रनाली से उत्पन किया जा सकता है आप्षन ये कहता है कि एक ही पौधे के बहुत सारी वीजो से आप्षन भी कहता है कि तने काट कर आप्षन सी है उत्तक समवर्धन विधी से या आप्षन डी जल समवर्धन विधी से यानि question जो है आपसे ये पूछ रहा है कि काफी संख्या में कम समय में ही एक जैसे अगर पौधे प्राप्त करना है तो इसके लिए कौन सी प्रेनाली जो है वो अपनाई जाती है तो इसका सही जवाब होगा option number C उत्तक सवर्धन विधी से एक ही जैसे पौधे जो है आप वो प्राप्त कर सकते हैं ठीक है अचली ये बात करते हैं पर्स नंबर 19 की तो पर्स नंबर 19 कहला कि यदि कोई दंड चुमबक दो बराबर हिश्चों में काट दिया जाए तो परतेक टुकडे की धुरूबिये सकती पर क्या प्रभाव पड़ेगा option ने कहता है कि दुगनी हो जाएगी option B आधी हो जाएगी option C सुनी हो जाएगी option D यथावत रहेगी तो इसका सही जवाब हो जाएगा option number D यथावत रहेगी देखे पर्षन कहरा कि यदि कोई दंड चुमबक दो बराबर हिश्चों में कार दिया जाए माली जी ये कोई चुमबक है ठीक है और चुमबक में आप लोग जानते है इसकी उत्री दुरू और दक्षनी दुरू होता है ठीक अगर इस चुमबक को कार देंगे हम लोग बीच में से माली जी इसके टुकड़े कर दिये तो क्या ये चुमबक का गुण परदसित नहीं करेगा ये तब भी चुमबक का गुण ही परदसित करेगा यानि अगर इसको आप कार देंगे तो इसके जो टुकड़े बनेंगे उसके भी उत्री दुरू और सावत यानि दक्षनी दुरू दोनों होगी है ना और इसकी भी होगी उत्री दुरू और दक्षनी दुरू दोनों चुम्बक ते होगी है ना तो ये चुम्बक का गोण परदसित करेगा इसकी दुरूविय सक्ति पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा है ना वो यथावत ऐसे के ऐसे बना रहेगा तो option number D is the right answer होगा ठीक है च पर्ष नमबर 20 की चम्गादर की ध्वनी कैसी होती है आफशन ले कहता है श्रव ये किस नहीं के थी आपशने मौलाना अहमद अली आपशन भी मुहम्मद अली जिना आपशना C आखा खान आपशन D हकीम अजमल खान तो तो सही जवाब होगा आपशन नमबर C आघा खान आगा खान ने आल इंडिया मुसलिम लेकी अस्थापना के थी बात करें पर्ष नमबर 22 की यानि 22 की तो स्युक्त राष्टी संग के सदश देशों ने विश्व सान्ती तथा उसकी सुरक्षा की प्रात्मिक जिमेदारी किसे सवपी है आपशन ए समानी शवा को, आपशन भी आर्थिक तथा समाजिक परिशत को, आपशन C, सुरक्षा परिशत को, आपशन D, अंतरराश्टिय न्याई फीट को तो सही जवाब होगा आपशन नंबर C, सुरक्षा परिशत को सभी साथी क्लास को लाइक सेर जरूर कीजिए और अपने सभी साथियों में क्लास को सेर कीजिए ये सभी परशन आपके परिक्षाओं की दृष्टी कोंड से काफी महत्मून है ठीक है तो चलिए बात करते हैं परशन नमबर 20 की पर्स नमबर तेज केता है कि भारत ने अंतराश्टी सुनामी चेताउनी प्रणाली को कब अपनाया था आप्षन यह है 2004 में, आप्षन B 2005 में, आप्षन C 2006 में, आप्षन D 2007 में सही जवाब होगा आप्षन नमबर B 2005 में तो अगर आपको क्वेशन पूछा जाए कि भारत ने अंतराश्टी सुनामी चेताउनी प्रणाली को कब अपनाया था तो 2005 में अपनाया था, ठीक है चलिए बात करें पर्स नमबर 24 यानि 24 की वाई मंडल की सबसे नीचे की पराथ है आप्षन नमबर A समताप मंडल, आप्षन नमबर B बाहे मंडल, आप्षन नमबर C शोब मंडल, आप्षन D माधे मंडल सही जवाब होगा आप्षन नमबर C शोब मंडल वाई मंडल की सबसे नीचे की जो पराथ है वो आपका शोब मंडल है बात करें पर्ष नमबर 25 की यानि 25 की तो 2012 ओलंपिक खेलो में नीम लिखित में से किस देश का पर्थम अस्थान था आफशन नमबर A चीन, आफशन नमबर B फ्रांस, आफशन C सेंट राज अमेरिका, आफशन D आस्ट्रेलिया सही जवाब होगा साथियों, आफशन नमबर C सेंट राज अमेरिका, 2012 में जो अलंपिक खेल हुआ था, उसमें सेंट राज अमेरिका जो है, वो पर्थम अस्थान पर थी, तो साथियों, आज किस क्लास में हम लोगों ने UPBA प्रीवेस यर के कोईशन को डिसकस किया, जो कि आप लोग अच्छे तरीके से त्यार कीजिए, क्योंकि ये प्रीवेस यर कोईशन है, तो रिपीट भी हो सकते हैं, बहुत ही शांदार परसन है, और बहुत ही महत्मून परसन है, ठीक है, तो साथियों, आज क्लास आपको कैसा लगा, कमेंट बुक्स में कमेंट करके जरू बताइए, क्लास अगर आपको पसंद आई हो, तो क्लास को लाइक कीजिए, अपने सभी साथियों में सेर कीजिए, और सबसे ज़रूर बात चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, तो चलिए मिलते हैं फिर अगले क्लास में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धनिवाद, थाइक यू, थाइक यू वेरी माच, जैहिं, जैभारत!